नमस्कर शाथियोग करनाड से बड़ी खबर है दो वरता हो चुकी है दोन वीफल रही है कल वी जैसे रही है कि परशासन के तूर सरकार के चाहिए लेकिन वो भी वीफल रही है और आज भी तीन गंटे मीटिंग चलने के बाद वो भी वीफल रही है तो सासन और परशासन के साथ आज जो मीटिंग थी वो भी वीफल रही है परशासन का कहरना है कि जो आपकी मांगे है यह बेवुनियाद है तो किसानों का भी कहरना है कि जो HDM है उनके खिलाब भी परचादर जोना चाहिए और जिन्होंने लाठी चार्ज किया है उन पर भी करवाई होनी चाहिए उन पर भी परचादर जोना चाहिए कुछ इस तरह की मांगे हो और जो सुसील का जगा है और जिनको चोटे आई है उनको मुअबजा मिलना चाहिए लेकिन परसासन ने भी बोल दिया कि जो लाठी चार जो ही है उसकी हम जांच करवा सकते हैं तो समय लगेगा लेकिन किसानों ने ये बात से भी इंकार कर दिया है तो अब देखते हैं क्या कुछ फैसल होता लेकिन जो सची वालिया में किसान बेठे हैं और किसान नेता उनने बताया कि हम किसी भी प्रकार की कोई भी बादा नहीं डालेंगे क्योंकि आम जनता को ही हिसमें अपने काम करवाने होते हैं तो आम जनता को हम किसी भी प्रकार क उनका एप्रेशेट किया है, उनकी परसंचा किया कि जो कल हमारे साथ बरताओ किया गया है, और हमने भी पुलिस परसासन का ऐसे ही से योग जही है, लेकिन जो सरकार के साथ लड़ाई है, सरकार के साथ लड़ाई है, हमारी सीधी है, और परसासन भी हमारे बाई बैढ़ने है बेटा बेटी है तो जुवान और किसान का हेक नाता है तो कुछ इस तरह के विचार किसान नेताओं रखे और जो ये आज मीटिंग होई वोभी विफल रही है दो वारता उचुकी है परसासन के साथ और सरकार के साथ लेकिन कोई भी मानने के लिए त्यार नहीं है तो जो भी मांगे है ये किसान नेताओं कि मांगे है कि जो सुशिल काजला उसको 25 लाख और जिसको चोटे आई है जो गाइल हुए हुनको 2-2 लाख रुपए मुआवजा दिया जाए और जो HDM है उसके साथ 302 307 का मुकदम दर जोना चाहिए और जब तक हमारी बात नहीं मान ली जाती हम तब तक दरना ऐसे ही देते रहेंगे तो साथी आपने वीडियो कैसे लगे तो आप इस वीडियो को ज़्यदा ज़्यदा सेर जरूर करें धन्यवाद